हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका drishti PCS में। मैं हूं केवल आपके सामने। आज हम zila ek nazar प्रोग्राम के तहत उत्तर प्रदेश के उस जिले के बारे में बात करने वाले हैं जिसके बारे में कहा जाता है कि वहां का बना हुआ पेठा पूरी दुनिया को पसंद है। जी हाँ, आगरा के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। तो आज का हमारा जिला क्या है? आगरा। सबसे पहले इसकी अवस्थिति देख लेते हैं कि मैप में यह कहां पर है। उत्तर प्रदेश के मैप पर यह ऐसी जगह पर है जहां पर एक तरफ तो राजस्थान है और एक तरफ मध्य प्रदेश है। मतलब आगरा की जो सीमा है, जिले की सीमा है, उत्तर प्रदेश की सीमा बनाती है राजस्थान और मध्य प्रदेश दोनों के लिए। तो यह बात याद रखिएगा आगरा के बारे में। लेकिन कुछ जिले भी हैं जिनसे यह सीमा अपनी साझा करती है उत्तर प्रदेश के, मथुरा, हाथरस, एटा, फिरोजाबाद और इटावा, ये भी ध्यान रखना है। इसके बाद अब अगली बात आती है 2011 की जो जनगणना हुई थी उसमें क्या स्थिति है आगरा की। जनसंख्या चौवालीस लाख अट्ठारह हजार सात सौ संतानवे, क्षेत्रफल चार हजार इकतालीस वर्ग किलोमीटर, लिंगानुपात आठ सौ अड़सठ, उसके बाद साक्षरता इकहत्तर दशमलव पांच आठ या तो कह सकते हैं इकहत्तर दशमलव छह प्रतिशत। अब आगरा जो संभाग है, यानी कि उसको क्या कहते हैं, आगरा जो मंडल है उसके अंदर कितने जिले आते हैं, कितने जनपद आते हैं, तो आगरा, फिरोजाबाद, मथुरा और मैनपुरी, चार जनपद आते हैं। इसके बाद अगली महत्वपूर्ण बात कि कुछ प्रमुख नदियां हैं जो इस जिले से होकर गुजरती हैं, वो कौन-कौन सी हैं। एक नाम तो आपको बिल्कुल पता होगा, यमुना नदी है। यमुना नदी के तट पर ही आगरा बसा हुआ है। लेकिन दो नदियां और हैं, एक तो है चंबल नदी जो कि आगरा के किनारे किनारे आगरा में बहती हुई निकल जाती है आगे, और एक और नदी है उटंगन नदी, यह नाम भी याद रखिएगा, उटंगन नदी और चंबल नदी अंततः जाके ये सब किसमें मिलती हैं, यमुना नदी में मिलती हैं। शुरुआत करेंगे इतिहास के पन्नों में आगरा से। इतिहास के पन्नों में आगरा कहां से नाम यह आता है और आगे जो वर्तमान में इसकी स्थिति है वह किस प्रकार से उस स्थिति में आगरा अपने आप को पहुंचा रहा है उसे देखेंगे। तो देखिए, महाभारत काल में इसका जो नाम था आगरा बन या अग्रबाण, दो नाम दिए जा रहे हैं, ये दोनों नाम से महाभारत काल में इसे कहा गया है। इसके अलावा पौराणिक जो ब्रज नगरी है, भगवान कृष्ण की जो ब्रज नगरी है, उसका प्रवेश द्वार भी इसी को कहा जाता है। यानी कि ब्रज नगरी का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है, आगरा को कहा जाता है।
वर्ष 1475 में एक राजा बादल सिंह का जिक्र मिलता है कहीं-कहीं इतिहास में और उल्लेख मिलता है, जिसमें बताया जाता है कि वर्तमान में जो आगरा में आगरे का किला है उस किले की जगह पर एक किला था जिसका नाम था बादलगढ़ किला, और उसी स्थान पर ही अकबर ने एक किला बनवाया जिसे आगरा किले के नाम से हम सब जानते हैं। उसके बाद बहुत सारे मुगल राजाओं ने उस किले के अंदर अपनी अलग-अलग कुछ महल बनवाए, अलग-अलग मस्जिदें बनवाई, उसके बारे में आगे हम चर्चा करेंगे। अबुल फजल जो थे, अबुल फजल कौन थे? नौ रत्नों में से एक, अकबर के नौ रत्नों में से एक। बादलगढ़ किले का जिक्र इन्होंने ही किया था। उससे पता चलता है कि अकबर के किले के बनने के पहले एक ईंटे से बना हुआ ढांचा था जिसका नाम बादलगढ़ किला था, और जिसको बनवाने वाला कौन राजा रहा होगा? राजा बादल सिंह। सिकरवार राजा इन्हें माना जाता है। इसके बाद अब आती है कि आगरा शहर की स्थापना किसने की है, यह बात पता होना चाहिए। तो आगरा शहर की स्थापना 1504 ईस्वी में सिकंदर लोदी ने आगरा की स्थापना की है, यानी कि सल्तनत काल में सिकंदर लोदी ने आगरा की स्थापना की थी। उसके बाद एक समय आता है कब? पानीपत का प्रथम युद्ध होता है 21 अप्रैल 1526। अब 21 अप्रैल 1526 को पानीपत का प्रथम युद्ध किसके बीच हो रहा है? जो सिकंदर लोदी का उत्तराधिकारी था, कौन? इब्राहिम लोदी। इब्राहिम लोदी और दूसरी तरफ कौन था? बाबर। इन दोनों के बीच में युद्ध हुआ पानीपत का प्रथम युद्ध 21 अप्रैल 1526 को। यह प्रश्न भी पूछा जाता है। विजेता इसमें कौन रहा? बाबर जीत गया और जो इब्राहिम लोदी था वह युद्ध में ही मारा गया। इसके साथ ग्वालियर का राजा भी मारा गया। इस युद्ध में बाबर ने कौन सी युद्ध नीति फॉलो की थी? तुलगामा युद्ध नीति। उसके अलावा तोप खाने का प्रयोग भी पहली बार किया था। तो अब सवाल बनता है कि तुलगामा युद्ध नीति क्या है? देखिए, सेना मान लीजिए ये एक पूरी की पूरी सेना है, ठीक है, बहुत सारे लोग ऐसे इस भीड़ में हैं। अब इस सेना को तीन टुकड़ों में बांट दिया जाए, एक बाएं, एक बीच में और एक दाएं, जिसमें से बाएं और दाएं वाली जो सेना है उसको थोड़ा सा आगे बढ़ा दिया जाए और जो बीच वाली सेना है वो थोड़ी सी पीछे रहे, और उसके बाद वो तीनों आगे युद्ध करने के लिए बढ़े। तो ये इस प्रकार की तरीका होता है जिससे कि सेना, अगर सैनिकों की संख्या सेना में कम भी हो तो सामने वाली सेना पर दबाव बनाकर उन्हें घेर कर उन्हें मारना आसान हो जाता है, और इसी को क्या कहते हैं? तुलगामा युद्ध नीति। यह बात याद रखिएगा। मुगल वंश की स्थापना यानी कि किसने की? फिर बाबर ने की। ठीक है, क्लियर हो गया। अब बाबर जो थे, बाबर की मृत्यु कहां हो रही है? आगरा में ही एक जगह है आराम बाग। आराम बाग बनवाने का श्रेय किसे दिया जाता है? बाबर को ही दिया जाता है। और यहीं पे बाबर के मृत्यु होती है और बाबर को यहीं दफनाया जाता है। लेकिन उसकी इच्छा अनुसार फिर काबुल में जहां पर वो वह चाहता था बाबर की उसकी कब उसकी कब्र बनाई जाए, उसकी लाश को दफनाया जाए, बाद में उसकी लाश को काबुल में दफना दिया गया। ठीक है, अब आते हैं इतिहास में और आगे। 1570 के दशक में एक समय आता है जब अकबर ने यह तय किया कि वह फतेहपुर सीकरी में, आगरा में ही थोड़ी दूर पे एक जगह है फतेहपुर सीकरी, वहां पर वह क्या करेगा, मुगल वंश की राजधानी स्थापित करेगा। और उसने की भी। कितने वर्षों के लिए? लगभग 15 वर्ष उसने 1972 के आसपास उसने राजधानी फतेहपुर में बना ली। लेकिन 15 वर्षों बाद लौटना पड़ा क्योंकि प्राकृतिक कारण थे, पानी की कुछ समस्या वहां पे बन रही थी, तो वो लौट आए और वहां से वापस से आगरा राजधानी हो गई। उसके आगे और बढ़ते हैं तो 1648 में एक समय आता है जब मुगल शासक कौन है? शाहजहां। शाहजहां ने दिल्ली में यमुना नदी के किनारे शाहजहानाबाद बनाया और वहां पर मुगल शासन की राजधानी कहां बना दी? दिल्ली के शाहजहानाबाद में शाहजहां ने। तो आगरा 1948 के बाद फिर राजधानी नहीं रहा, क्या हो गया? दिल्ली का शाहजहानाबाद हो गया। आज जो लाल किला का एरिया है उसको आप जानते हैं। वर्ष 1803 में अंग्रेजों ने आगरा पर अधिकार कर लिया। अब देखिए 1803 के पहले आगरा पर अधिकार मराठों ने भी किया था। मराठों से फिर इनको हटाकर हराकर अंग्रेजों ने अधिकार कर लिया 1803 में। और उसके बाद एक समय आता है 1836 से अठारह का, और इस 1836 से अठारह में यह उत्तर पश्चिम प्रांत की राजधानी बन गई। और उत्तर पश्चिम प्रांत की राजधानी बन गई का मतलब यह है कि वर्तमान में जिस क्षेत्र को आज हम उत्तर प्रदेश नाम से जानते हैं उसकी राजधानी यह बन गई। और उसके बाद आगे चलकर लखनऊ और प्रयागराज, जो कि पहले इलाहाबाद था उत्तर प्रदेश की राजधानी, वो भी बने। लेकिन फिलहाल ये वो समय था जब आगरा राजधानी थी और नाम क्या था उस वक्त? उत्तर पश्चिम प्रांत की राजधानी। अब आते हैं कुछ महत्वपूर्ण स्ट्रक्चर्स की बात करेंगे, जिसमें से एक सबसे महत्वपूर्ण है वो कौन सा है? लाल किला। लाल किले को क्या कहा जाता है? किला ए अकबरी। किला ए अकबरी क्यों कहा जाता है? क्योंकि निर्माणकर्ता कौन है?
अकबर है, अकबर ने इसका निर्माण कराया। देखिए कितना शानदार है। आपको इसका रंग देख के पता चल गया होगा कि यह किस पत्थर से बना होगा। तो बिल्कुल यह जो बना है लाल बलुआ पत्थर से बना है। और मैंने आपको पहले भी बताया था, यहीं पर बादलगढ़ किला भी था जो कि लाल ईंटों से बना हुआ था और बहुत ही जर्जर अवस्था में था। उसी जगह पर अकबर ने लाल बलुआ पत्थर से यह किला बनवाया। और इसका निर्माण कब होता है? 1565 में इसका निर्माण शुरू होता है और 1573 में इसका निर्माण पूरा हो जाता है। अब इसके बाद अगली बात आती है कि इस आगरा का जो किला है यह, इसके अंदर और भी कौन-कौन सी महत्वपूर्ण बातें हैं जो कि हमें जानना चाहिए, जो कि परीक्षा में पूछी जा सकती हैं। जैसे कि जहांगीर महल है। अब यह जहांगीर महल बनवाया किसने? बनवाया जहांगीर ने नहीं, अकबर ने अपने पुत्र जहांगीर के नाम पर जहांगीर महल बनवाया और वह महिलाओं के रहने के लिए बनवाया गया था। वहां पर एक मोती मस्जिद भी है जो कि शाहजहां ने बनवाई है। दो और बिल्डिंग है, एक है दीवान ए खास और एक है दीवान ए आम। इनका निर्माण कैसे हुआ है? सफेद संगमरमर से, और ये भी सफेद संगमरमर से। अब देखिए जो किला है वह तो लाल बलुआ पत्थर से बना है, लेकिन उसके अंदर जितने भी निर्माण हुए हैं लाल बलुआ पत्थर से भी कुछ हुए हैं और कुछ उसके अलावा संगमरमर से भी हुए हैं, तो कंफ्यूज नहीं होना है। अब देखिए दीवान ए खास और दीवान ए नाम में क्या इन दोनों में नाम का जो अंतर है उससे क्या फर्क पड़ता है, इनके मतलब का, इनका इस्तेमाल का। तो जो दीवान ए आम था, इस दीवान ए आम पे जो बादशाह होता था, जैसे बादशाह शाहजहां की बात करें तो बादशाह जो था आम जनता से, आम जनता से सीधे मिल सकता था, बात कर सकता था, उनकी सुनवाई कर लेता था। और जो दीवान ए खास है, दीवान ए खास में जो खास लोग होंगे, खास लोग कौन होंगे? खास लोग होंगे जो उच्च वर्ग के लोग होंगे, कुलीन लोग होंगे, उच्च अधिकारी होंगे। राजा को जब उनसे बात करनी होती थी तो वह जाते थे दीवान ए खास में, और आम लोगों से मिलना होता था तो बादशाह जाते थे दीवान ए आम में। ठीक है, यहीं पर जो शाहजहां का सिंहासन था, जिसे कि मयूर सिंहासन कहा जाता है, तख्ते ताउस कहा जाता है, इसी स्थान पर दीवान ए आम पर ही यह रखा रहता था। अब इसका कोई अता पता वर्तमान में नहीं है। शाहजहां ने महिलाओं के लिए नगीना मस्जिद तथा अपने लिए मीना मस्जिद बनवाई थी यहीं आगरा किले में। अब इसके अलावा मुसम्मन बुर्ज, शाहजहां ने यहां पर अपनी जिंदगी के आखिरी कुछ वर्ष बिताए थे। अब यह मुसम्मन बुर्ज की एक खास बात यह है कि एक ऐसी जगह पर बना हुआ है आगरे के किले में कि वहां से शाहजहां को जो ताजमहल था।
ताजमहल किसने बनवाया था? हाँ, शाहजहां ने ही बनवाया था और अपनी बेगम मुमताज महल की याद में बनवाया था। तो जब मुसम्मन मुर्ज में शाहजहां खड़े होते थे तो वो सामने ताजमहल को आसानी से देख पाते थे। और ऐसी मजबूरी क्या थी कि यहाँ खड़े होकर देखना पड़ रहा था? क्योंकि औरंगजेब ने इन्हें कैद कर लिया था और सत्ता अपने हाथ में ले ली थी और कहा था कि अब इसके बाहर आप निकल नहीं सकते हो, यहीं से दीदार करो ताजमहल का। और यहीं से वो दीदार करते करते स्वर्ग सिधार गए। अगला है शीश महल, तुर्की हमाम, यानी कि तुर्की स्नान घर इसको कहा जाता है शीश महल को। और इसका जैसा नाम है वैसा इसका काम है। एक प्रकार का यह तुर्की तरीके का स्नान घर बनाया गया था जो कि शाहजहां ने बनवाया था। और इसमें दीवार हो चाहे मेहराब हो या छत हो, सीरिया के कांच मंगवाकर अलग अलग आकार के कांच, दो कमरे थे, उन दोनों कमरों में कांचों से उन्हें भरा गया था। उन्हें इस प्रकार से सजाया गया था कि कोई अगर खड़े हो जाए बीच में तो सारे कांचों में उससे अपना अक्स यानी कि अपनी छाया यानी कि अपना प्रतिबिंब दिखाई देगा। ठीक है, अब ये तो आपको पता ही है, आप लोगों में से बहुत लोग यहाँ जा चुके होंगे, बहुत लोग शायद जाने वाले हों। कौन जाने वाला है बता ही सकता है, किसे ये देखना है किसे नहीं देखना है। देखने की वजह तो बनती ही है, देखना चाहिए। दुनिया के सात अजूबों में से एक है ताजमहल। निर्माणकर्ता कौन है? अभी बात चल ही रही थी, शाहजहां। रविन्द्रनाथ टैगोर ने इस ताजमहल के बारे में बड़ी अच्छी बात कही है। उन्होंने कहा है कि काल के गाल पर अश्रु के रूप में यह ताजमहल मौजूद है। यह किसके लिए बनवाया था शाहजहां ने? अर्जुमंद बानो बेगम के लिए। यहाँ पर एक मकबरा बना हुआ है इस ताजमहल के बीचों बीच। जब यहाँ पे अंदर जाएंगे तो मकबरा बना हुआ है जो कि किसका है? अर्जुमंद बानो बेगम का। और दरअसल यही है मुमताज महल, उनका असली नाम यही है और शाहजहां ने उनके लिए बनवाया था। वास्तव में तो मुमताज महल की जो मृत्यु हुई थी वह हुई थी बुरहानपुर, जो मध्य प्रदेश में आता है, बुरहानपुर में, वहां हुई थी। बाद में उनकी कब्र यहां पर उनका मकबरा बनाया गया और साथ में इसी मकबरे के बगल में ही शाहजहां का भी मकबरा है, जब वो ऊपर चले गए यानी कि उनका देहावसान हो गया। उस्ताद अहमद लाहौरी कौन है? प्रश्न पूछा जाता है कि ताजमहल के प्रधान वास्तुकार कौन थे, तो आप बताएंगे उस्ताद अहमद लाहौरी थे। इस ताजमहल का निर्माण कहा जाता है कि वर्ष 1631 से शुरू हुआ और इसको बनने में 22 वर्ष लगे। उन 22 वर्षों में कितने मजदूर लगे? बीस हजार। बीस हजार मजदूरों ने 22 वर्ष तक काम किया, तब जाकर ताजमहल जैसी यह अद्भुत संरचना का निर्माण हुआ। और किस प्रकार के पत्थर का इस्तेमाल हुआ इसमें? संगमरमर।
ठीक है, महत्वपूर्ण बातें आपको समझ में आ ही गई हैं। अब इसमें चार मीनार हैं जो कि आपको दिख रही हैं, एक, दो, तीन और चार। आप अगर ताजमहल गए होंगे तो ताजमहल के दो तरफ दो बिल्डिंग बनी हुई हैं, उन दोनों का अपना अलग अलग नाम है। एक तो है मेहमान खाना और एक है मस्जिद है। बाईं ओर एक तरफ मेहमान मस्जिद बनी हुई है और एक तरफ दाईं ओर मेहमान खाना बना हुआ है, जो कि मुख्यतः लाल बलुआ पत्थर से बना हुआ है, जिसमें से थोड़ी बहुत संगमरमर की सजावट भी है। तो यह बात याद रखिएगा। रात में दीदार करेंगे तो कुछ इस प्रकार से ताजमहल आपको दिखेगा। और साथ में यह भी आपको पता होना चाहिए कि ताज महोत्सव मनाया जाता है हर साल। कब मनाया जाता है? जो ताजमहल का पूर्वी द्वार है वहीं पास में शिल्पग्राम में 20 से 29 मार्च तक हर साल ताज महोत्सव मनाया जाता है। तो यह आपको याद रहेगा। अब यह कौन सी जगह है? यह है फतेहपुर सीकरी। इसके बारे में हमने बात की थी कि फतेहपुर सीकरी का श्रेय किसे जाता है बनवाने का। इस स्थान में जितने निर्माण कराए उसका श्रेय जाता है अकबर को। अब देखिए, आपको दो बातें मैं क्लियर बता रहा हूं कि अकबर जब निर्माण करवा रहे थे आगरे के किले का, तो आखिर वो यहां क्यों आए, इसका जवाब तो आपको पता होना ही चाहिए। दरअसल क्या हुआ कि जो एक सूफी संत थे शेख सलीम चिश्ती, उनसे आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए वह सीकरी आए और वहां पर उन्होंने आशीर्वाद प्राप्त किया कि उनका जो पहला पुत्र हुआ उन्हीं के आशीर्वाद से हुआ, और उनके आशीर्वाद से जब उन्हें पहला पुत्र हुआ तो उसका नाम ही उन्होंने क्या रखा, सलीम, यानी कि जहांगीर। अब उसी के साथ ही उन्होंने यहीं पर फतेहपुर सीकरी में कुछ निर्माण कराए, और यह निर्माण कराने के पीछे एक तो वजह यही थी कि एक तो सूफी संत सलीम चिश्ती, और दूसरा कुछ और भी वजहें थी, उसे भी देखते हैं। जैसे कि फतेहपुर सीकरी का मतलब क्या होता है, जीत का शहर। और जीत का शहर क्यों? क्योंकि जो बुलंद दरवाजा बना था गुजरात विजय के उपलक्ष्य पर बुलंद दरवाजा बना था। अब देखिए महत्वपूर्ण बात है कि 1572 से 1585 ईस्वी तक यह मुगल की राजधानी रहा। लाल पत्थर, लाल पत्थर से यह बना है, आप देख भी सकते हैं। और अकबर ने सूफी संत सलीम चिश्ती का आशीर्वाद प्राप्त किया था यहां से, ये बात तो आपको बताई ही थी। और अकबर का जो पुत्र हुआ उसका नाम क्या रखा था, सलीम, यह भी क्लियर हो गया था। यहाँ पे उन्होंने तीन पसंदीदा रानियों के लिए, मुसलमान, हिंदू और ईसाई, जो उनकी तीन रानियां थी उनके लिए तीन महल भी बनवाए। अकबर द्वारा इसे राजधानी बनाने से बहुत पहले मुगल शासक बाबर ने इस शहर का नाम क्या रखा था, शुक्री रखा था। ये बात याद रखिएगा कि अकबर के पहले यहाँ पर बाबर ने एक इस जगह का नाम शुक्री रखा था। इसके अलावा जो यहाँ पे महत्वपूर्ण संरचना है जिनके बारे में आपको जानना चाहिए, पता होना चाहिए कि कहाँ पर है, तो दीवान ए खास, जोधाबाई का महल, मरियम का महल, बीरबल का महल, तुर्की के सुल्तान का आवास, पंच महल, बुलंद दरवाजा, सलीम चिश्ती का मकबरा, ये सारी चीजें परीक्षा में पूछी जा सकती हैं, आपको पता होना चाहिए कि कहाँ पर है। तो आइए थोड़ा और इसको विस्तार से देखेंगे। ये कौन सी जगह है? फतेहपुर सीकरी में है बुलंद दरवाजा। अब देखिए इसके बारे में महत्वपूर्ण बात यह है कि इसे विश्व का सबसे बड़ा प्रवेश द्वार कहा जाता है। इसकी ऊंचाई कितनी है? एक सौ छिहत्तर, वन सेवेंटी सिक्स फीट। अकबर द्वारा गुजरात विजय पर इसे बनवाया गया था, यह बात अभी आपसे मैंने बताई थी। लाल बलुआ पत्थर से बना है, यह भी आपसे बताया था, तथा सफेद संगमरमर से इसे सजाया गया है, यह भी आपको पता चल गया है। यहां पर बाइबल की पंक्तियां भी लिखी हैं और कुरान की आयतें भी लिखी हैं। इससे पता चलता है कि धर्मनिरपेक्ष प्रकार की प्रकृति थी अकबर की, कि उसने बाइबल की पंक्तियां भी यहां पर लिखवाई हुई हैं। अगली रचना कौन सी है? बीरबल का महल। यह भी कहां पर है? फतेहपुर सीकरी में है। बीरबल कौन है? अकबर के नौ रत्नों में से एक है और कहा जाता है कि इनका दिमाग बहुत तेज था। अब यह कौन सी जगह है? यह वही जगह है जिसकी वजह से फतेहपुर सीकरी को फतेहपुर सीकरी अकबर ने बनाया, यानी कि शेख सलीम चिश्ती की दरगाह। यह सफेद संगमरमर से बनी है और आपको पता ही चल गया कहां है, फतेहपुर सीकरी में है। यह कौन सी जगह है? इसे कहते हैं रामबाग। यह आगरा में है। पहले इसे आराम बाग भी कहा जाता था। सबसे पुराना मुगल कालीन बाग है यह भारत में, इस बात को याद रखिएगा। यानी कि इसको किसने बनवाया होगा? बाबर ने। इसका निर्माण बाबर ने करवाया था। बाबर को अस्थायी रूप से यहां ही दफनाया गया था। जो बात चल रही थी कि बाबर को दफनाया गया था आराम बाग में, पहले ही बताया था, और यह बात यहाँ पे वापस से रिवाइज हो गई आपकी। और बाद में उसके शव को अफगानिस्तान के काबुल में दफना दिया गया, यह बात भी आपको पहले ही बता दी गई थी। आगे कौन सी चीज है? सिकंदरा। अब सिकंदरा में क्या है? अकबर का मकबरा है। यह किससे बना है? लाल बलुआ पत्थर तथा संगमरमर दोनों से मिलकर बना है। इसका निर्माण स्वयं अकबर ने ही शुरू किया था, लेकिन इसका निर्माण कार्य किसने पूरा कराया? उसके पुत्र जहांगीर यानी कि सलीम ने 1613 में पूरा करवाया। इसका नाम क्या है? सिकंदरा, अकबर का मकबरा।
यह कौन सी जगह है? यह है चीनी का रोजा। इस जगह का नाम है चीनी का रोजा। इसके नाम के पीछे की भी एक बड़ी वजह है। तो यह फिलहाल किसके लिए बना? शाहजहां के मंत्री अफजल खान आलमी का मकबरा है। यह जो है मौला शुक्र अल्लाह शिराजी के नाम से भी लोकप्रिय है। किसकी बात हो रही है? चीनी का रोजा की बात हो रही है। यह कौन थे? फारसी के शायर थे, मतलब फारसी भाषा में शायरी किया करते थे और चीन से यहां पर टाइल्स मंगाई गई थी, इसी वजह से इसे चीनी का रोजा भी कहा जाता है, ऐसा लोग बताते हैं। तो इस बात को याद रखिएगा। अब यह बहुत प्रसिद्ध जगह है, इसे भी याद रखना जरूरी है, इससे भी प्रश्न पूछा जाता है। इतिमाद उद-दौला का मकबरा कहां पर है, यह आपसे पूछा जाएगा तो आप बताएंगे कि आगरा में है। और इसके निर्माणकर्ता कौन है? जहांगीर की पत्नी है, पत्नी का नाम क्या है? नूरजहां। तो सीधे सीधे पूछा जाएगा कि नूरजहां ने निम्नलिखित में से किसका निर्माण कराया था, जिसमें से एक होगा इतिमाद उद-दौला का मकबरा। इसके अलावा यह किस लिए उन्होंने बनवाया था, बनवाने का कारण क्या था? इन्होंने अपने वालिद मिर्जा गयास बेग की याद में बनवाया था। वालिद मतलब पिता, अपने पिता मिर्जा गयास बेग की याद में बनवाया। और कब से कब तक में यह निर्माण हुआ? 1622 से 1628 के बीच में इसका निर्माण पूरा होता है। यह कौन सी जगह है? मेहताब बाग। इसको कहीं कहीं पे आप देखेंगे तो मेहताब बाग की जगह लिखा रहेगा महताब बाग, तो कंफ्यूज नहीं होना है, महताब हो चाहे मेहताब हो, दोनों एक ही बात है। दरअसल जैसे मान लीजिए कि यह यमुना नदी है और यहां पर ताजमहल बना हुआ है, तो तय यह हुआ था कि यमुना नदी के एक तरफ ताजमहल है और दूसरी तरफ यानी कि उसके विपरीत दूसरे किनारे पर एक काला ताजमहल बनाना तय हुआ। अब यह काला ताजमहल क्यों बनाया जाएगा? सफेद, एक तरफ सफेद और एक तरफ काला। और यह निर्णय किसने लिया था? यह निर्णय लिया था शाहजहां ने ही, जिसने सफेद वाला ताजमहल बनवाया था। लेकिन धन का अभाव उसके पास हो रहा था, साथ में औरंगजेब ने अपनी नीति में इस कार्य को रखा नहीं, तो आगे चल के भी यह कार्य कभी पूरा हुआ नहीं। और उसी जगह पर क्या बना है? मेहताब बाग। और उस मेहताब बाग में फूलों और अलग-अलग प्रकार के पेड़ पौधों को सजाकर लगाया गया है। तो आपको पता चलना चाहिए कि मेहताब बाग के बारे में जो उस स्थान पर जहां पर यह बाग बना है, शाहजहां क्या सोच रहे थे? एक काला ताजमहल बनाना चाह रहे थे। ठीक है, अब यह कौन सी जगह है? यह बहुत प्रसिद्ध जगह है, आगरा शहर से थोड़ी ही दूरी पर है। इसका नाम क्या है? बटेश्वर।
बटेश्वर में कहा जाता है कि 101 मंदिर थे, लेकिन वर्तमान में मंदिरों की संख्या कम हुई है और कितनी हो गई है, सिर्फ 42 मंदिर अभी वर्तमान में बचे हैं। और इसे क्या कहा जाता है, मंदिरों की नगरी के नाम से विख्यात है और इसे धामों का पुत्र भी कहा जाता है। यानी कि जो भारत में चार धाम हैं, कहा जाता है कि उन चार धामों की यात्रा करने के बाद इस जगह यानी कि बटेश्वर की भी यात्रा करनी चाहिए, यह धामों का पुत्र है। मंदिरों की संख्या तो आपको बता ही। जैन धर्म से संबंधित एक प्रश्न यहाँ से बनता है कि 22वें जैन तीर्थंकर जिनका नाम क्या है, नेमीचंद, उनका जन्म स्थान भी यहीं पास में ही बटेश्वर में था, तो यह भी आपसे पूछा जा सकता है। यहाँ पर एक वार्षिक पशु मेला भी लगता है, उसके लिए भी बटेश्वर प्रसिद्ध है। अब कुछ और भी चीजें हैं जिनके बारे में जानना जरूरी है क्योंकि परीक्षा में पूछी जा सकती हैं, जैसे कि चंबल वन्यजीव अभयारण्य चंबल नदी क्षेत्र में है। यह चंबल नदी क्षेत्र जहां पर चंबल वन्यजीव अभयारण्य है, यह कुछ इस प्रकार है कि मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश तीनों ही जगह पर इसका विस्तार है। फिलहाल उत्तर प्रदेश की बात करें तो इटावा और आगरा में चंबल वन्यजीव अभयारण्य है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ उन्यासी में हुई थी। आपसे पूछा जाएगा तो आपको पता चलना चाहिए कि यही है। डॉल्फिन सूचना केंद्र भी चंबल नदी क्षेत्र में ही है, यह भी पूछा जाए तो आपको पता चल जाएगा। सूर सरोवर, सूर सरोवर क्या, कीठम झील जिसे कहा जाता है, पक्षी अभयारण्य है ये, और इसको अभयारण्य के रूप में उन्नीस सौ इक्यानवे में घोषित किया गया था। और आपको बता दें कि यही वो सूर सरोवर है जिसे 2020 में क्या कहा गया है कि वेटलैंड का दर्जा दे दिया गया है। वेटलैंड का दर्जा, अब वेटलैंड का दर्जा देने का मतलब क्या है? वेटलैंड का दर्जा देने का मतलब यह है कि जो वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर में ईरान के रामसर में रामसर कन्वेंशन हुआ था, जिसमें यह बात कही गई थी कि जो अंतरराष्ट्रीय महत्व की आर्द्र भूमियां हैं उनकी एक सूची बनाई जाएगी जिसे कि रामसर सूची कहा जाएगा। उस रामसर सूची में इस सूर सरोवर को शामिल कर लिया गया है, मतलब कि सूर सरोवर वेटलैंड का दर्जा इसे मिल गया है। किस वर्ष मिला है? वर्ष 2020 में। तो आपसे पूछा जाएगा तो आपको पता होना चाहिए। और यहाँ पर दुनिया भर के जो ये पक्षी हैं इनका नाम लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं, चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये सारे पक्षी दुनिया भर के यहाँ पर आते हैं प्रवासी पक्षी के रूप में। और भी महत्वपूर्ण जगह है जैसे कि केंद्रीय कारागार, इसे क्या कहते हैं? सेंट्रल जेल। यह उत्तर प्रदेश का, उत्तर प्रदेश का फर्स्ट यानी कि पहला सेंट्रल जेल है और इसकी स्थापना कब हुई है? वर्ष 1846 में हुई है। यह भी आपसे पूछा जाएगा तो आपसे बिल्कुल बनेगा। इसके बाद देखिए क्या है, लेदर पार्क। आगरा में क्या है? लेदर पार्क है। यहां पर लेदर से जो उत्पाद जैसे बेल्ट हो गया, पर्स हो गया, जूता हो गया, ये सब बनता है। एक जिला एक उत्पाद के अंतर्गत चमड़ा उत्पाद को ही यहां पर चुना गया है। जो एक जिला एक उत्पाद मतलब ओडीओपी, किसे चुना गया है? चमड़ा उत्पाद को आगरा के लिए, ठीक है। इसके अलावा एक चीज आपको जो स्टार्टिंग बताई थी क्या, मतलब ओडीओपी में नहीं चुना गया है, लेकिन आपको पता होना चाहिए आगरा, आगरा का प्रसिद्ध क्या है? पेठा, ठीक है। कौन सा पेठा? एक बहुत नाम चलता है उस प्रकार का, उसका पेठा, उसकी दुकान का पेठा आपको पता ही होगा। अब यह एक विश्वविद्यालय है जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण विश्वविद्यालय है, क्योंकि इसकी स्थापना आगरा में भारत की आजादी से पहले हुई थी। और कब हुई थी? वर्ष 1927 को 1 जुलाई में हुई थी। और बाद में 24 सितंबर 1995 में इस आगरा विश्वविद्यालय का नाम किस नाम पर पड़ गया? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय। तो आपसे पूछा जाएगा तो आप बता सकेंगे किस वर्ष स्थापना हुई और वर्तमान में यह कहां पर है, किस जिले में है। अब यहां पर आज हमारे एक जिला के तहत जो शख्सियत हैं आगरा की, उनके बारे में जिक्र कर लेते हैं। इनको किस नाम से हम लोग जानते हैं? मिर्जा गालिब। सबको पता है मिर्जा गालिब कहां पर रह रहे थे? दिल्ली में। बल्ली मारन नाम के एक जगह है, वहां पर वे रहते थे। इसी वजह से कहा जाता है यह मुगल काल के आखिरी शासक जो हैं बहादुर शाह जफर के दरबारी कवि थे। लेकिन आपको याद रखना है कि इनका जन्म कहाँ हुआ था? तो इनका जन्म हुआ था आगरा में। जन्मभूमि आगरा है, कर्मभूमि दिल्ली है, कोई डाउट नहीं इस बात पे। इनका जो असली नाम है वह क्या है, यह जानना जरूरी है। मिर्जा असदुल्लाह बेग खान, यानी कि मिर्जा गालिब। उर्दू और फारसी में अपनी रचनाएं करते थे। और रचनाएं किस प्रकार की होती थी? गजल, कसीदा, रुबाई, किता, मरसिया। अब तो ऐसा हो गया कि कोई कुछ भी लिख देता है मिर्जा गालिब की फोटो लगा के और किसी का भी शेर लिख देते हैं, तो कंफ्यूजन हो जाता है, लगता है कि ये भी गालिब ने लिखा होगा। तो गालिब नाम शायरी में कहीं भी एक गालिब नाम लगाया और लगा कि गालिब ही है, लेकिन वो है नहीं। मतलब ऐसा होता रहता है, सोशल मीडिया में कुछ भी हो सकता है। तो फिलहाल गालिब के बारे में दुनिया जानती है कि इनकी रचनाएं बहुत ही कमाल की थी। तो उन्हीं की रचनाओं में से एक कुछ इस प्रकार से है। बना है शाह का मुसाहिब, फिरे है इतराता, वगरना इस शहर में गालिब की आबरू क्या है। तो चलिए मिलते हैं फिर से अगले वीडियो में किसी नए जिले के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और पढ़ते रहिए।